हेलो गाइस, आज हम आपको angoor ke fayde के बारे में बताएँगे कि angoor किस किस काम आता है और angoor से हमें क्या क्या चीज़ें प्राप्त होती हैं।
भाई तुमने लगा दिया।
angoor एक ऐसा फल है जिसे आप साबुत खा सकते हैं। इसको छिलका उतारने की ज़रूरत नहीं होती, आप इसको साबुत ले सकते हैं। ना तो इसे छिलका उतारने का झंझट है और ना ही इसमें बीज निकालने का। जैसे किसी बीज निकालते हैं, गुठली निकालते हैं, उसमें बीज निकालने का झंझट होता है। इसमें इसको हम साबुत खा सकते हैं बिना बीज निकाले। आमतौर पर वैसे angoor दो तरह के होते हैं, एक हरे रंग के और एक काले रंग के, लेकिन आकार के आधार पर आप इन्हें विभाजित कर सकते हैं। angoor एक विशेष प्रक्रिया के तहत सुखाकर किशमिश बनती है इसकी और इसको किशमिश का रूप दिया जाता है। angoor में पर्याप्त मात्रा में कैलोरी, फाइबर और विटामिन सी, ई पाया जाता है। angoor के लाजवाब स्वाद से तो हम सभी परिचित हैं। सभी जानते हैं कि angoor बहुत मात्रा में इसमें कैलोरी, फाइबर, विटामिन सी वगैरह होता है, लेकिन कम ही लोगों को पता है कि सेहत का ख़जाना भी है। इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। नंबर वन, आइए हम आपको बताते हैं angoor में ग्लूकोज, मैग्नीशियम और साइट्रिक एसिड जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। कई बीमारियों में राहत के लिए angoor का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है, जैसे टीबी, कैंसर, ब्लड इन्फेक्शन जैसी बीमारियाँ जो होती हैं उसमें ये फ़ायदेमंद होता है। और जिनको मधुमेह होती है, जैसे शुगर से पीड़ित होते हैं बहुत से लोग, उनके लिए भी angoor बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये उन लोगों के ब्लड शुगर के लेवल को जो कम करता है और इसके अलावा ये आयरन का भी मुख्य स्रोत है। इसमें आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है।
क्यों उठाई मैंने
जिन लोगों को माइग्रेन की समस्या होती है ना, जैसे सर में दर्द हो रहा है, आधे सर में दर्द होता है, उनको भी, उनको angoor का रस पीना बहुत फ़ायदेमंद होता है। कुछ समय तक angoor के रस को नियमित सेवत, सेवन करने से इस समस्या से निजात पाई जा सकती है।
ये ले फोर
अगर ये समस्या है किसी को भी तो angoor का जूस पी सकते हैं आप, उससे आपके माइग्रेन में काफ़ी फ़ायदा होगा। हाल में हुए एक शोध के अनुसार जो ब्रेस्ट कैंसर की रोकथाम में भी angoor का सेवन करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा दिल से जुड़ी बीमारियों के लिए भी विशेष रूप से फ़ायदेमंद है। और अगर आपको भूख नहीं लगती तो इस वजह से ही आपका वज़न नहीं बढ़ पा रहा। अगर आपके वज़न में कमी हो रही है, आपका वेट नहीं बढ़ पा रहा है, तो आप angoor का सेवन कर सकते हैं।
या अंगूर के रस का सेवन कर सकते हैं। इसके सेवन से आपको कब्ज़ की अगर समस्या है तो वो भी दूर हो जाएगी और साथ भी आपको भूख भी लगने लगेगी। जो आपको भूख की कमी होगी, भूख कम लगती होगी तो आपकी भूख भी बढ़ जाएगी। खून की कमी को दूर भी करता है ये। एक गिलास अंगूर के जूस में अगर आप दो चम्मच शहद मिलाकर पिएँगे तो आपकी खून की कमी को दूर करेगी और आपका हीमोग्लोबिन भी बढ़ाएगा ये जूस जो आप पिएँगे। देखा गाइस आपने अंगूर का सेवन करने से कितने फ़ायदे होते हैं। इसलिए आप, अगर आपके अंदर ये सब कमियाँ पाई जाती हैं तो आप अंगूर का सेवन ज़रूर कीजिए और अपनी इन कमियों को दूर कीजिए। अंगूर एक कुदरती फल है जो हमें बहुत से पोषक तत्व देता है। आपको हमारी वीडियो देखने के लिए thanks. Please हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।